नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में tata motors के क्यू टू के नंबर्स डिक्लेयर हो चुके हैं, वो कैसे रहे, इसके टेक्निकल क्या इंपैक्ट होंगे, इसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है, इसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। tata motors के जो नंबर रहे ये काफी वीक रहे और हमने पहले भी कहा है कि tata motors में मेरे व्यू काफी वीक है और सेवन फिफ्टी सेवन हंड्रेड तक का लेवल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। यहां देखेंगे कंपनी ने क्वार्टरली नंबर डिक्लेयर करे, total income year on year देखेंगे तो फ्लैट नेगेटिव रहा, जबकि expectation one lakh five thousand crore का था, यहां one lakh six thousand seven fifty eight crore पिछले ईयर के सेम क्वार्टर में रहा था। पिछले क्वार्टर के revenue one point one lakh nine thousand crore का रहा था, इस बार one lakh three thousand crore की। प्रॉफिटेबिलिटी जो रही वो काफी एक्सपेक्टेशन के नीचे का रहा है। यहां देखेंगे three four five zero crore की प्रॉफिटेबिलिटी रही, जबकि एक्सपेक्टेशन फाइव थाउजेंड करोड़ का था। और यहां अगर मैं सिंपली आपको दिखाऊं तो देखेंगे कि रेवेन्यू जो है एक्सपेक्टेशन के कंपैरेटिवली लगभग लगभग जो है three point five percent down रहे, नेट प्रॉफिट लगभग दस परसेंट डाउन रहा। यहां फाइव थाउजेंड करोड़ के कलेक्टिवली नंबर एक्सपेक्ट किए जा रहे थे, जहां इलेरा का नंबर सबसे हायर एक्सपेक्टेशन था और मोतीलाल ओसवाल का सबसे लोअर। एवरेज मिलाकर के लगभग one lakh five thousand revenue और नेट प्रॉफिट लगभग फाइव थाउजेंड करोड़ के एक्सपेक्टेशन थे। यहां ओपीएम थर्टीन परसेंट का एक्सपेक्टेशन था, वो भी थोड़े डाउन रहे। और इसका सिंपली टेक्निकल ट्रेंड आपको निगेटिव देखने को मिलेगा। वैसे तो टेक्निकल ट्रेंड वैसे ही आ, काफी वीक दिख रहा है। और यहां देखेंगे जो रिजल्ट वाला दिन था, जो मोदी सरकार के गवर्नमेंट बनी है, वहां देखेंगे जो रिजल्ट वाले दिन का जो लो था, यहाँ पे ये लो भी जो है ब्रेकडाउन होते हुए दिखा है और प्रोबेबली सेवन ट्वेंटी सेवन सिक्सटी जैसे लेवल्स दिखेंगे। बिल्कुल इस समय लॉन्ग ट्रेड करने से बचेंगे जब तक एट फोर्टी के ऊपर नहीं जाए, रिवर्सल बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता है।